Welcome in our channel Market News. Please like and subscribe and press the bell icon for latest video.
Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में, जिसमें आज बात करेंगे कैलिफोर्निया लिमिटेड की, सॉफ्टवेयर लिमिटेड। तो दोस्तों, इसमें वीडियो में बहुत सारा बात बताने वाला है, तो इसलिए पूरा वीडियो जरूर देखिए, क्योंकि इसमें मैं सिर्फ रिजल्ट नहीं, इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न भी डिस्कस करूंगा और इसमें मैं जो राइट्स इशू के रिलेटेड जो न्यूज आई है उसके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले जो रिजल्ट आया उसके बारे में देखते हैं कि रिजल्ट किस प्रकार का रहा है। तो मैं आपको सबसे पहले रिजल्ट वाले पीडीएफ पे ले चलता हूँ। यहाँ देख सकते हैं 21 जनवरी का ये अपडेट है। इसमें जो रिजल्ट रहा है काफ़ी बढ़िया है, पहले के कंपेयर में आप करेंगे। देखिए टोटल इनकम जो रहा है पिछले क्वार्टर में 335 का था, मैं जो भी फिगर बता रहा हूँ वो लैक्स में है, 335 था। इस बार वो इंक्रीज होकर 400 हो चुका है, जो कि पिछले साल आप देखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ 40 था। तो 40 से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 400, 40 से 400 समझ 10 टाइम्स मल्टीप्लाई होकर ये रिजल्ट है। तो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। और अगर आप 9 मंथ बेसिस पे कंपेयर करेंगे तो 130 से इंक्रीज होकर 1085, यानी आप वहाँ पे भी देखो तो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ पे आपको पूरा ध्यान देना है कि टोटल एक्सपेंसेस पे ध्यान दीजिए। 66.37 पिछले क्वार्टर में था, लेकिन इस क्वार्टर में 250.97 है, यानी एक्सपेंशन पे काफ़ी फोकस है और कंपनी ने इसके बारे में बताया भी था। आप पिछले साल से कंपेयर करें तो एक्सपेंसेस घट बढ़ता हुआ 221 से इंक्रीज होकर 250 पे है। ईयर ऑन ईयर पे यहाँ पे भी 10 टाइम्स का एक्सपेंसेस बढ़ा है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे 9 मंथ के पीरियड में 63 था और इस बार बढ़ करके वो 372 पे है। और आप देखेंगे प्रॉफिट फॉर द पीरियड, सीधा जो प्रॉफिट फॉर द पीरियड देखिए 268, पिछले क्वार्टर में 268 का था, जो कि इस बार 98 का रह गया है। और वहाँ से आप देखेंगे पिछले साल से कंपेयर करके तो thirteen lakh one three point five five, thirteen point five five lakh से इंक्रीज होकर ये इस क्वार्टर में 98.16 में है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफ़ी बढ़िया उछाल है। आप वहाँ पे आप देखेंगे 9 मंथ पीरियड में तो 49 से इंक्रीज होकर ये 661 पे पहुँच चुका है, तो वहाँ पे काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। उसके अलावा देखेंगे ईपीएस, ईपीएस अगर दोस्तों आप देखेंगे 0.09 से इंक्रीज होकर 0.64, ये ईयर ऑन ईयर बेसिस पे है। आप अगर आप इसको क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे चेक करेंगे तो ये 1.74 से डिक्रीमेंट लेकर ये 0.64 पे आ चुका है।
दोस्तों तो यहाँ पे रिजल्ट में देखेंगे तो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस बोल सकते हैं इनकम के मामले में। बाकी आप यहाँ पे प्रॉफिट फॉर द पीरियड देखेंगे कंसोलिडेटेड बेसिस पे तो आपका वो 268 98 ही नज़र आएगा और सेम ही है, वहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर ये तो उसका रिजल्ट हो गया। रिजल्ट में काफ़ी वहाँ पे जो इनकम है बहुत बढ़िया रहा है और प्रॉफिट भी एक्सपेंसेस घटा है, एक्सपेंशन पे ध्यान दें, इसलिए वहाँ पे थोड़ा इनकम में आपको कमी देखने को मिली है। और यहाँ पे दोस्तों फंड रेज करने वाला भी मैं आपको बताया था कि जो राइट इशू है, तो राइट इशू में यहाँ पे कंपनी ने जो इन्फॉर्म किया है वो आप यहाँ पे देखिए कि revise approval on right issue. यहाँ पे कंपनी ने बताया कि जो भी उन्होंने बढ़ाने वाले थे फंड रेज करने के लिए कि not more than not exceeding R S three hundred crore, मतलब रुपीज़ थ्री हंड्रेड करोड़ को जो fully paid up equity share था इशू करने के लिए राइट्स बेसिस पे, वो एलिजिबल शेयर होल्डर्स को वो जुलाई twenty eight twenty one twenty one में बताया था। लेकिन अभी उसको जो कल के जो आज के दिन में अप्रूव के किया गया है वहाँ पे उसको उन्होंने बताया कि not exceeding R S forty nine crore, यानी वहाँ पे जो थ्री हंड्रेड था उसको अब घटाकर फोर्टी नाइन करोड़ पे ही सिर्फ किया है। और इसको अब जो दूसरा इन्होंने वे अपनाया है कि जो थ्री हंड्रेड था उसको कैंसिल कर दिया है और यहाँ पे जो बाकी का रहेगा, जो बाकी वो टू हंड्रेड करोड़ वो बोरो मनी करेंगे कहाँ से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से और from internal accrual subject to approval of members of company in the extraordinary general meeting और पोस्टल बैलेट। यहाँ पे शेयर होल्डर्स का अप्रूवल मिलेगा, इसके लिए 200 करोड़ बोरो करेंगे कहीं से इंस्टीट्यूशनल से। तो अब उसके बाद जो charge for creation of charge mortgage and hypothecation on the immovable and movable asset of the company as per the provision of company act. तो यहाँ पे जो जनरल मीटिंग है उसमें इसके लिए अप्रूवल लिया जाएगा अलग से। तो दोस्तों यहाँ पे ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट था इस शेयर के रिगार्डिंग। बाकी अगर आप चलिए मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको दिखा दूं। शेयर होल्डिंग पैटर्न में दोस्तों एफपीआई का होल्डिंग बढ़ता हुआ दिखा है। यहाँ पे देख सकते हैं पब्लिक जो है अभी 11,441 यहाँ पे भी इंक्रीमेंट देखने को मिला है। और अगर आप यहाँ पे बात करें तो देख सकते हैं फॉरेन एफपीआई का इन्वेस्टमेंट बढ़ा है, यहाँ पे 8416 पे आ चुका है। बाकी आप यहाँ पे देखें तो इंडिविजुअल कैपिटल अब तो टू लाख का eleven thousand two seventy five पे है और एक्सेस ऑफ टू लैक्स का है वो सिक्सटी वन पे पहुँच चुका है। और यहाँ पे आपको कॉर्पोरेट बडीज और क्लियरिंग मेंबर दोनों में बढ़ोतरी देखने को मिली है फोर्टी नाइन थर्टी एट। और तो दोस्तों यहाँ पे मार्जिन ट्रेडिंग अकाउंट जो कॉर्पोरेट का वो वहाँ पे भी एट वहाँ पे भी बढ़ता हुआ नज़र आया है। तो यहाँ पे ये अच्छी बात है कि यहाँ पे होल्डिंग्स बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं।
बाकी आप यहाँ पे, मैं आपको चलिए यहाँ पे दिखाता हूँ, यहाँ से आपको साफ साफ जो ये पिक्चर वो क्लियर होता हुआ नज़र आएगा। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो है एफपीआई का यहाँ पे देखिए सीधा बड़ा टिक नज़र आ रहा है, zero point zero five holding बढ़ता हुआ। तो जैसे अगर किसी शेयर में इंस्टीट्यूशनल, यहाँ पे देखिए डीआईआई का भी होल्डिंग आपको नज़र आएगा 0.01। तो यहाँ पे दोस्तों ये दोनों होल्डिंग्स है, ये इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के है, और अगर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर का किसी शेयर में इंटरेस्ट आ रहा है तो यानी वहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रही होगी कंपनी, या फिर उसका फ्यूचर काफ़ी बढ़िया नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ पे देखिए जो प्रमोटर का होल्डिंग है 35.73 वहाँ स्टेबल है। पब्लिक का होल्डिंग 64.27 है, पिछले दो चार पाँच सालों से लगभग उसी के आसपास है। और यहाँ पे दोस्तों मैं आपको इसका फाइनेंशियल थोड़ा और लॉन्ग टाइम फ्रेम पर दिखाने की कोशिश करूँगा। यहाँ देखिए 2018 में इसका जिसका एसेट एंड लायबिलिटीज वो टू ट्वेंटी ट्वेंटी तक 8.24 में था, लेकिन 2021 से जो पिकअप हुआ है वो 15.13 और अभी 21.84 करोड़ पे आ चुका है। देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। वहाँ पे आप देखिए प्रॉफिट एंड लॉस में यहाँ पे देखा आपको नेट सेल्स जो है पिछले आठ सालों में सबसे हाईएस्ट लेवल पे है, 11 करोड़ पे आ चुका है नेट सेल्स। यहाँ पे आप पीबीआईडीटी में देखें तो 7.89 करोड़ पे, और आपको यहाँ पे कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट अब तक के हाईएस्ट लेवल पे है 6.17 करोड़ पे। बैलेंस शीट देखिए आपको काफ़ी मजबूत नजर आएगा। एस एच एच फंड अब तक के हाईएस्ट लेवल पे 12.44 करोड़ पे है। उसके अलावा आप टोटल एसेट देखें 20.84 करोड़। तो यहाँ पे आपको कैश फ्लो भी देखना होगा। कैश फ्लो हमेशा इंडिकेट करता है बिजनेस कैसा चल रहा है। तो देखिए पिछले छः सात सालों का सबसे हाईएस्ट लेवल पे है 5 करोड़ पे कैश फ्रॉम ऑपरेशन। तो आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया वहाँ पे परफॉर्मेंस करके दिखाया है। और सबसे ज़रूरी बात इसके जो मार्केट में शेयर्स है काफ़ी कम है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 1.55 करोड़ है, जिसका फेस वैल्यू भी टेन रुपीज़ है। तो काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे आपको मिल रहा है। इसमें देखेंगे प्राइस टू अर्निंग रेशियो सिर्फ और सिर्फ वन थर्टीन का है, इंडस्ट्री पी जबकि 35 है, तो वहाँ से भी काफ़ी सस्ता वैल्यूएशन है और काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस करके दिखा रही है कंपनी। तो वहाँ से दोस्तों इसका अगर टेक्निकल्स देखें तो टेक्निकल्स में भी आपको नज़र आएगा कि कितना शानदार इसका टेक्निकल्स है। यहाँ पे सुपर ट्रेंड 51 के ऊपर पॉजिटिव दिखा रहा है, लेकिन जितना देखिए एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेज में 20 डेमा के ऊपर अभी भी है, तो इसका मतलब अभी भी पॉजिटिविटी बरकरार है। इंडिकेटर देखिए तो आपको रेट ऑफ चेंज पॉजिटिव दिखाई देगा, मैकडी पॉजिटिव दिखा देगा। तो यहाँ पे दो फैक्टर्स है जो पॉजिटिविटी इंडिकेट कर रहे हैं। उसके बाद आप देखें रिलेटिव स्ट्रेंथ बेंचमार्क इंडेक्स के रिस्पेक्ट में देखेंगे या फिर आप सेक्टर इंडेक्स के रिस्पेक्ट में देखेंगे, दोनों पे यहाँ पे पॉजिटिविटी बनी हुई है। उसके अलावा आप स्टैटिक रिलेटिव स्ट्रेंथ देखें या एडेप्टिव रिलेटिव स्ट्रेंथ देखें, दोनों पे पॉजिटिविटी यानी यहाँ भी पॉजिटिविटी बनी हुई है।
तो दोस्तों हर चीज़ में यहाँ पॉजिटिविटी है। और डिलीवरी की बात करते हैं, ये देख सकते हैं कितना शानदार वॉल्यूम है। पहले देखिए यहाँ पे कुछ वॉल्यूम नहीं है, यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम कुछ ज़्यादा नहीं है, लेकिन उसके बाद से काफ़ी वॉल्यूम, अच्छा वॉल्यूम और 50 का लेवल टच करता हुआ फिर से यहाँ पे कंसोलिडेशन लगातार चल रहा है और अभी भी कंसोलिडेशन फेज में था। और यहाँ से दोस्तों जैसे ब्रेकआउट होगा फिर से आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है। और यहाँ पे आपको जो टारगेट सेट करना है, यहाँ से जो टारगेट आपका रहेगा, पहला टारगेट रहेगा बिल्कुल फोर्टी एट रुपीज़ का, दूसरा टारगेट रहेगा वो रहेगा फिफ्टी वन रुपीज़ का, और जो तीसरा टारगेट रहेगा वो रहेगा फिफ्टी फाइव रुपीज़ का। दोस्तों ये तीनों टारगेट आपको शॉर्ट टर्म में ही अचीव होते हुए दिख जाएंगे। तो ऐसे ही छोटे बड़े अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आप कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाए। और अगर आप शॉर्ट टर्म बेसिस से प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आप मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां पे मैं short term positional call share करता हूं, मार्केट मूवमेंट भी प्रेडिक्ट करता हूं। तो दोस्तों उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नए न्यूज नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।